इंडिया गठबंधन में शामिल आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल ने गठबंधन के भविष्य को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि Congress के साथ आपका गठबंधन स्थायी नहीं है। दोनों पार्टियां लोकसभा चुनाव में भाजपा को हराने के लिए साथ आई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दावा किया कि 4 जून को चौंकाने वाले नतीजों का इंतजार है। विपक्षी गठबंधन लोकसभा चुनाव जीतेगा। आपको बता दें कि दिल्ली में आप और Congress के बीच गठबंधन है, जबकि पड़ोसी राज्य पंजाब में दोनों पार्टियां एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रही हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अरविंद केजरीवाल ने कहा कि हमने कोई शादी थोड़ी की है, हमारी कोई मैरिज नहीं हुई है, अरेंज मैरिज नहीं हुई है, लव मैरिज नहीं हुई है। हम लोग देश बचाने के लिए 4 जून तक चुनाव लड़ने के लिए साथ आए हैं। हमारा लक्ष्य फिलहाल भाजपा को हराना और मौजूदा शासन की तानाशाही और गुंडागर्दी को खत्म करना है। उन्होंने कहा कि देश को बचाना महत्वपूर्ण है। भाजपा को हराने के लिए जहां भी गठबंधन की जरूरत थी, आप और Congress एक साथ आए और एक उम्मीदवार खड़ा किया। पंजाब में भाजपा का कोई अस्तित्व नहीं है। जब केजरीवाल से गिरफ्तारी के बाद इस्तीफा देने के बारे में पूछा गया तो आम आदमी पार्टी के मुखिया ने कहा कि वो डरने वाले नहीं हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने का सवाल ही नहीं उठता। मेरा वापस जेल जाना कोई मुद्दा नहीं है। इस देश का भविष्य दांव पर है। वे मुझे जब तक चाहे जेल में रखें, मैं डरने वाला नहीं हूं। केजरीवाल ने कहा कि बीजेपी ऐसा चाहती है, इसलिए दिल्ली के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने का कोई सवाल ही नहीं है। आपको बता दें कि अंतरिम जमानत पर बाहर आए केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार 2 जून को जेल अधिकारियों के समक्ष आत्मसमर्पण करना होगा। आप सुप्रीमो को लोकसभा चुनाव में प्रचार के लिए अंतरिम जमानत दी गई थी। अरविंद केजरीवाल ने आपकी राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल से जुड़े कथित मारपीट मामले पर टिप्पणी करने से इनकार कर दिया, क्योंकि मामला अदालत में है। स्वाति मालीवाल केस में केजरीवाल ने कहा कि एक पक्ष इनका है और दूसरा पक्ष विभव का है। मुझे लगता है कि कोर्ट को विचार करके न्याय देना चाहिए। अभी तक विभव के ऊपर सिर्फ आरोप हैं, ये आरोप साबित नहीं हुए हैं।
एग्जिट पोल 2024 1 जून शाम 6 बजे से लोकसभा चुनाव के नतीजे 4 जून सुबह 7 बजे से। देखिए चुनाव नतीजों से जुड़ी हर खबर सबसे पहले, सबसे सटीक, केवल अमर उजाला पर। Amar Ujala dot com.